हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके यूट्यूब चैनल INVESTFOREVER में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। आज हम बात करने वाले हैं सभी इंडेक्सेस से रिलेटेड कि यहाँ पर क्या एग्जैक्टली इन सारे इंडेक्सेस में चल रहा है, मार्केट में कितनी और गिरावट हो सकती है, क्या हमें एग्जिट कर देना चाहिए, क्या 15,000 पर दोबारा यहाँ पर nifty आता हुआ दिखाई देगा या फिर हमारा जो टारगेट 19,000 के आसपास का आता हुआ दिखाई दे रहा है वहाँ पर मार्केट जाएगा, या फिर एग्जैक्टली मार्केट में क्या होता हुआ नजर आ रहा है उससे रिलेटेड बातें करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं कुछ चीजें यहाँ पर इंडिकेट कर देता हूँ, कुछ चीजें दिखा देता हूँ ताकि आपको यहाँ पर चीजों के बारे में यहाँ पर समझ में आए कि एग्जैक्टली मार्केट में चल क्या रहा है। तो यहाँ पर आप देखेंगे सारे के सारे जो अगर हम बात करें सारी की सारी जो फैक्टर है मार्केट को ऊपर ले जाने के सारे पॉजिटिव बने हुए हैं। मार्केट फिर भी यहाँ पर नीचे बढ़ जाता हुआ दिखाई दे रहा है, उसके पीछे का रीजन क्या है तो यहाँ पर देखते हैं हम सबसे पहले डो जोन्स। डो जोन्स आप देखेंगे तो यहाँ पर देखिए पॉजिटिवली यहाँ पर क्लोज हुआ है, बट आपको एक चीज समझनी होगी, वो चीज क्या है कि यहाँ पर आप देख रहे होंगे एक तेजी हुई, तेजी के बाद गिरावट हुई और फिर चीजें ऊपर जाती हुई दिखाई दे रही है। तो डो जोन्स मुझे यहाँ पर दोबारा उस लेवल पर जाता हुआ दिखाई दे रहा है जहाँ पर ये से ये गिरता हुआ नजर आया था। सबसे पहली बात ये क्लियर हो गई। तो यहाँ पर पॉजिटिव सेंटिमेंटल बना हुआ है। और दूसरी बात ये है कि डो जोन्स और आप नैस्डैक, डो जोन्स और आप यहाँ पर nifty, ओके, दोनों को अगर आप यहाँ पर देखोगे तो आपको कुछ चीजें पता चलेगी। और क्या पता चलेगी कि ये दोनों साथ में एक साथ भागते हुए दिखाई देते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे एक साथ रैली करते हुए दिखाई देते हैं, बट इस बार nifty ऊपर है और ये थोड़ा सा यहाँ पर नीचे चलता हुआ दिखाई दे रहा है। तो इसलिए मुझे क्या लगता है कि डो जोन्स और nifty दोनों के दोनों यहाँ पर साथ में चलते हुए दिखाई देंगे, तो इसलिए nifty थोड़ा सा करेक्ट हो रहा है और डो जोन्स ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पर एक रेंज में जब ये आते हुए दिखाई देंगे तो एक तेजी होती हुई दिखाई देगी। तो nifty डो जोन्स आपको समझ में आया कि एग्जैक्टली क्या कर रहा है। ओके, यहाँ पर एक सपोर्ट है और इसके बाद चीजें ऊपर जाती हुई दिखाई दे रही है। वंस यहाँ पर इस पर्टिकुलर लेवल से निकला तो ये सारे के सारे टारगेट एक के बाद एक यहाँ पर अचीव होते हुए नजर आएंगे। सेम एज इट इज हम बात करें नैस्डैक की, नैस्डैक देखेंगे यहाँ पर अच्छा खासा है, लगभग 1.22% यहाँ पर ऊपर जाता हुआ दिखाई दिया। तो हमें आशा थी कि यहाँ पर nifty, ओके, nifty IT वो भी तेज भागता हुआ दिखाई देगा, बट अगर हम यहाँ पर देखें तो nifty IT ऊपर से यहाँ पर गिरता हुआ नजर आ रहा है, जैसे कि नैस्डैक यहाँ पर पहले गिरा था। बट स्टिल यहाँ पर हम एक बार कंपैरिजन यहाँ पर कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको यहाँ पर चीजें समझ में आती हुई दिखाई देगी कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। तो यहाँ पर nifty IT की एक बार देख लेते हैं। हम्म, तो यहाँ पर देख लीजिए, तो यहाँ पर देखिए इधर भी एक तेजी हुई, तेजी होने के बाद यहाँ पर इसका एक सपोर्ट था, उस सपोर्ट को इसने तोड़ा और तोड़ के नीचे आया। इसके बारे में हम अलग से यहाँ पर बात करेंगे। बट यहाँ पर नैस्डैक जब पॉजिटिव था, यहाँ पर इसे भी पॉजिटिव क्लोज होना था, बट एक न्यूज आई IT से रिलेटेड, ओके, उसने सारा माहौल खराब करते हुए दिखाई दिया। उससे रिलेटेड एक अलग वीडियो बनाऊंगा, तब हम पर बात, बात करेंगे। बट यहाँ पर देखें तो नैस्डैक जैसे यहाँ से क्रॉस किया और इस लेवल को भी क्रॉस किया तो यहाँ पर जाता हुआ मुझे साफ दिखाई देता है। तो यहाँ पर आप इस पर्टिकुलर लेवल की तरफ देख सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर क्रूड ऑयल की भी बात करेंगे तो क्रूड ऑयल यहाँ पर गिरता हुआ नजर आया है। ओके, यहाँ पर आप ब्रेंट की बात कर लीजिए क्योंकि ब्रेंट ही हम यहाँ पर देखते हैं। देखिए ब्रेंट में यहाँ पर अच्छी खासी गिरावट 76 के आसपास एकदम राउंडिंग टॉप बनता हुआ नजर आ रहा है और मुझे यहाँ पर इस लेवल और इस लेवल पर आता हुआ 66 के लेवल पर आता हुआ दिखाई देता है। इसके अलावा डॉलर इंडेक्स भी आप देखेंगे तो डॉलर इंडेक्स भी यहाँ पर गिरता हुआ दिखाई दे रहा है। एक बार देख लेते हैं यहाँ पर यूएस डॉलर इंडेक्स, तो यहाँ पर देखिए इसमें भी एक अच्छी खासी गिरावट आई है और जैसे ही इस लेवल को भी क्रॉस कर दिया तो यहाँ पर देखिए ये एक जो सपोर्ट है इसे अगर यहाँ पर इसने क्रॉस कर दिया जो कि कर चुका है तो यहाँ पर क्या दिखा रहा है, ये चीज यहाँ पर दिखा रहा है कि यहाँ से थोड़ा सा बाउंस बैक लेके चीजें नीचे आएगी और ये दोबारा नीचे की तरफ आता हुआ दिखाई देगा। तो मैं यहाँ पर इधर भी यहाँ पर पॉजिटिव सिग्नल आ रहा है, हर तरीके से पॉजिटिव सिग्नल आपको आते हुए दिखाई दे रहा है। तो डरने की क्या जरूरत है, तो यहाँ पर डरने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। ये जो करेक्शन है वो होता रहता है। क्यों होता रहता है, जब मैं हमेशा बताता हूँ, देखिए रिट्रेसमेंट नाम की चीज होती है। रिट्रेसमेंट क्या होता है, चीजें गिरने के बाद थोड़ा सा ऊपर जाती है, फिर गिरती है, फिर थोड़ा सा ऊपर जाती है, फिर गिरती है, फिर थोड़ा सा ऊपर जाती है, या फिर भागती है तो फिर थोड़ा नीचे आती है, या फिर भागती है फिर थोड़ा नीचे आती है। तो इस तरीके को क्या कहते हैं, इसे रिट्रेसमेंट कहते हैं। तो यहाँ पर जो ये लाइन है, यहाँ पर देखिए जब गिर गिर रही थी जब मार्केट, तब भी क्या हुआ था, एक ऊपर जाने के बाद थोड़ा सा नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया। इस तरीके से चीजें यहाँ पर चलती हुई नजर आई और एक अच्छी खासी गिरावट उसमें होती हुई दिखाई दी। ऐसा नहीं हुआ कि मार्केट यहाँ से चली और यहाँ पर ही जाके एक दिन के अंदर अंदर खत्म हो गई, ऐसा नहीं हुआ। तो इसी तरीके से जब मार्केट ऊपर जा रही है तो ऐसा नहीं हो रहा कि यहाँ पर सीधे एक, एक साथ ऊपर चली गई, ऐसा हो रहा है कि ऊपर गई, थोड़ा सा नीचे रिट्रेसमेंट हुआ, फिर ऊपर गई, थोड़ा सा रिट्रेसमेंट, फिर ऊपर गई, फिर नीचे थोड़ा सा रिट्रेसमेंट, ऊपर गई फिर रिट्रेसमेंट, ऊपर गई फिर रिट्रेसमेंट। तो इस तरीके से चीजें क्या हो रही है, काम करती हुई नजर आ रही है। तो आपको ये सारी चीजें क्या है समझनी होगी। समझने के बाद अकॉर्डिंगली आपको यहाँ पर क्या करना होगा, बिहेव करना होगा मार्केट। तो थोड़ी बहुत करेक्शन यहाँ पर होता रहता है। और यहाँ पर आप देखेंगे तो ये देखिए मार्केट में एक गिरावट हुई, ओके, और गिरावट के बाद क्या होता हुआ दिखाई दिया, यहाँ पर आप देखोगे तो उस सपोर्ट जो हमारा ये सपोर्ट आ रहा था उसके आसपास आके चीजें ऊपर जाती हुई दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर क्या है, कुछ दिन का यहाँ पर कंसोलिडेशन और चीजें फिर दोबारा ऊपर जाती हुई दिखाई देगी और वंस इस पर्टिकुलर लेवल को जैसे ही निकाल लेगी, ओके, तो एक तेजी दोबारा होती हुई दिखाई देगी, 19,000 के आसपास ये जाता हुआ दिखाई देगा। बट अभी एक क्रूशियल support and resistance के लिए बना हुआ है जो कि दोबारा यहाँ पर अगर हम बात करें, यहाँ पर आके चीजें बार बार जाती हुई दिखाई दे रही है 18,600 के आसपास का, 18,600 का लेवल निकाला, चीजें ऊपर जाती हुई दिखाई देगी। तो यहाँ पर क्या है, एक बॉक्स के अंदर आपने नार्कोस सॉरी यहाँ पर आपने डार्बस की थ्योरी पढ़ी होगी, तो उसमें बॉक्स थ्योरी की बातें की गई है, तो वो ही बॉक्स थ्योरी फिर यहाँ पर काम आती हुई दिखाई देती है, बॉक्स में चीजें चलती हुई दिखाई देती है। तो nifty 50 की तरफ थोड़ा सा ध्यान दीजिए, ओके। स्टार्टिंग के जो 15 डेज होते हैं वो थोड़े से यहाँ पर वॉलेटाइल होते हैं और बाद के जो 15 डेज होते हैं मोस्टली यहाँ पर देखा गया है कि यहाँ पर बुलिश नजर आते हैं। तो यहाँ पर एक तेजी होती हुई दिखाई दे सकती है।
एज वेल एज यहाँ पर क्रिसमस का और न्यू ईयर का माहौल है, तो ये अंग्रेज जाएंगे यहाँ पर हॉलीडेज पे, बहुत सारे इंडियंस भी जाएंगे, तो यहाँ पर क्या होगा, वॉलेटिलिटी देखी जाएगी और जो प्रॉफिट बुकिंग है वो थोड़ी बहुत देखी जा सकती है। कुछ स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन बना रहेगा, बाकी चीजें अगर बात करें जनवरी के बाद दोबारा ऊपर जाती हुई हमें दिखाई देती हुई नजर आती है। अगर बात करें हम यहाँ पर nifty Bank की, तो nifty Bank यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर एक तेजी हुई। तेजी होने के बाद यहाँ पर क्या है, एक गिरावट, सॉरी एक थोड़ा सा करेक्शन आता हुआ दिखाई दिया, एक अच्छी यहाँ पर तेजी हो सक, हो चुकी है। तो मेरे को क्या लग, नजर आता है कि इसके बाद जिस तरीके की ये कैंडल बनी है, अगर इसका लो टूटता है, ओके, इसका अगर लो टूटता है तो चीजें नीचे आएगी। तो सबसे पहले बयालीस हजार और तैंतालीस हजार का एक सपोर्ट है और चीजें हो, हो सकता है कि इकतालीस हजार आठ सौ को टच करके फिर ऊपर भागती हुई दिखाई दे। तो यहाँ पर थोड़ा सा कॉशियस रहना है। क्यों रहना है? क्योंकि ये जो लंबी लंबी कैंडल्स बनती है ना रेड कलर की, वो इंडिकेट करती है कि थोड़ी बहुत चीजें यहाँ पर नीचे आ सकती है और ग्रीन कलर की उसी तरीके से अपोजिट यहाँ पर बिहेव करती हुई नजर आती है। इसके अलावा यहाँ पर बात करें nifty psu bank की, क्योंकि पीएसयू बैंक काफी यहाँ पर चले, तो यहाँ पर देखिए एक रेड कैंडल बनती हुई नजर आ रही है। अगर इस तरीके की एक रेड कैंडल नीचे और बन जाती है तो मैं सोचूंगा कि यहाँ पर चीजें नीचे आ सकती है। एक पैटर्न होता है कैंडल स्टिक्स का, तो यहाँ पर चीजें फिर दोबारा नीचे आती हुई दिखाई दे सकती है। तो यहाँ पर पॉजिटिव मोमेंटम क्या खो गया है, ऐसा नहीं है, बस थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग होती है, वो प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पर आती हुई दिखाई देगी। बाकी अगर हम बात करें और दूसरे इंडेक्सेस की, तो एक बार Midcap की बात कर लेते हैं, तो आपको Midcap के बारे में समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए Midcap नीचे आया, नीचे एक सपोर्ट था जो मैंने यहाँ पर देखिए लाइन ड्रॉ कर रखी है, उसके नीचे थोड़ा सा आया और फिर इसके बाद ऊपर जाता हुआ दिखाई दिया। तो एक बेहतरीन ये और जो आज का लो है वो एक सपोर्ट बनता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पर चीजें ऊपर जाती हुई दिखाई दे रही है और इसके लिए रेजिस्टेंस ये बनेगा अभी तैंतीस हजार दो सौ के आसपास का जो रेजिस्टेंस है ये बनेगा। ये जैसे ही निकालेगा तैंतीस हजार दो सौ अट्ठारह का लेवल, चीजें ऊपर जाती हुई दिखाई देगी। फिर यहाँ पर थोड़ा बहुत यहाँ इस पर्टिकुलर बॉक्स में चीजें मुझे अब नजर आती है कि चलती हुई नजर आएंगी। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है इन लेवल्स की तरफ। इसके अलावा हम बात करें यहाँ पर nifty small cap, nifty small cap भी देख सकते हैं। देखिए यहाँ पर एक अच्छी खासी क्या है, यहाँ पर अच्छी खासी नीचे आया, नीचे आके इसी के आसपास टच करके ऊपर जाता हुआ दिखाई दिया। तो क्या है, इस बॉक्स के अंदर चीजें अब यहाँ पर चलती हुई नजर आती हुई मुझे दिखाई दे रही है। ओके, बॉक्स के अंदर यहाँ पर चीजें चलती है। बॉक्स के अंदर यहाँ पर देखिए काम होता है, जैसे ही बॉक्स निकलता है उसे ही ब्रेकआउट कहते हैं। फिर एक तो यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग होती है, फिर ऊपर जाता है। तो इसी तरीके से यहाँ पर क्या होता है, चीजें चलती हुई दिखाई देती है। तो आपको क्या करना है, इसकी तरफ ध्यान देना है। और यहाँ पर जो Smallcap है, अब nifty midcap और nifty 50 दोनों ऊपर लेवल पे पहुंच चुके हैं, बस Smallcap नहीं पहुंचा। Smallcap यहाँ पर जाएगा तो याद रखिए एक अच्छी खासा आपको प्रॉफिट होता हुआ नजर आता हुआ दिखाई देगा। इंडेक्स में 20%, और अगर हम बात करें यहाँ पर स्टॉक, स्टॉक स्पेसिफिक की, तो यहाँ पर और तेजी होती हुई दिखाई देती है। सब कुछ मुझे यहाँ पर पॉजिटिव दिखाई देता है। मैं यहाँ पर बियरिश नहीं हूँ, मैं यहाँ पर बुलिश हूँ, इस चीज को याद रखिएगा। इसके अलावा हम बात करते हैं IT की। IT में यहाँ पर आप देख सकते हैं एक अच्छी खासी यहाँ पर गिरावट होती हुई दिखाई दी और एक सपोर्ट था, उस सपोर्ट को इसने रिस्पेक्ट किया और रिस्पेक्ट करके यहाँ पर बाउंस बैक देता हुआ नजर आया। तो यहाँ पर क्या है, अगेन चीजें ऊपर जा रही है तो धीरे धीरे रिट्रेसमेंट होते होते जा रही है। यहाँ पर आ गया है, जैसे ही इस पर्टिकुलर लेवल इकतीस हजार दो सौ का लेवल निकालेगा, चीजें दोबारा जाएगी। और यहाँ पर मुझे क्या नजर आता है, अब मुझे यहाँ पर राउंडिंग बॉटम नजर आता है। ऐसा नहीं होगा कि कल परसों में ही यहाँ पर ये पूरा लेवल निकलेगा, आराम आराम से ऊपर नीचे करते करते इस लेवल तक जाएगी। और जब यहाँ पर जाएगी तो स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन बना रहेगा। जो बेहतरीन स्टॉक्स है वो अच्छे खासे भागेंगे, जो दूसरे स्टॉक्स है वो दूसरे तरीके से यहाँ पर काम करते हुए नजर आएंगे। तो आपको हर तरीके से अपने दिमाग को अलग-अलग तरीके से दौड़ाना है और उसके हिसाब से यहाँ पर आपको क्या करना है, काम करना है। nifty Auto एक रेंज है, उसके आसपास काम कर रही है। यहाँ पर याद रखिए ये, ये स्टॉप लॉस है। अगर इसके नीचे यहाँ पर चीजें आई तो याद रखिए आपको Auto के जो मोस्टली स्टॉक्स है, देख देख के आपको यहाँ पर क्या करना है, सेल करना है, अदरवाइज यहाँ पर और ज्यादा हालत बिगड़ सकती है। बाकी अभी पॉजिटिव सिग्नल बना हुआ है। ओके, यहाँ पर कुछ वीसीपी पैटर्न होता है, वो पैटर्न मुझे यहाँ पर दिखाई देता है। जैसे इस पर्टिकुलर लेवल से निकला तो और तेजी यहाँ पर थोड़ी सी हम देख सकते हैं। तो स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन यहाँ पर बना रहेगा, तो इस चीज को याद रखिएगा। Metal, Metal देखिए दोबारा यहाँ पर टॉप पर जाता हुआ नजर आता हुआ दिखाई दे रहा है, बट आप स्टॉक्स को देखोगे तो क्या स्टॉक्स उस तरीके से भागते हुए नजर आ रहे हैं, तो एक बार उसे उन्हें देख लीजिए तो आपको समझ में आएगा कि क्या एग्जैक्टली करना चाहिए। तो Metal यहाँ पर देखिए एक गिरावट होती हुई दिखाई दी, यहाँ पर चीजें दोबारा यहाँ पर आती हुई दिखाई दे रही है। अगर ये इस पर्टिकुलर लेवल से निकलता है तो तेजी होती हुई दिखाई दे सकती है, अदरवाइज एक फंसाने वाला यहाँ पर सिग्नल भी आता हुआ दिखाई दे, दे सकता है। तो यहाँ पर हम बात करें टाटा स्टील की, यहाँ पर देखिए टाटा स्टील क्या रिकवर हुआ है, नहीं रिकवर हुआ है। ओके, बट यहाँ पर पॉजिटिविटी मुझे यहाँ पर दिखाई देती है। तो यहाँ पर इस तरीके से आपको चीजें एनालाइज करनी है on the basis of stocks, on the basis of indexes, एक दूसरे से यहाँ पर ये मिलते हुए नजर आते हैं। जब इन सबको यहाँ पर आप इंटरकनेक्ट करेंगे तब आपको चीजें समझ में आती हुई दिखाई देगी। फार्मा, फार्मा में दोबारा गिरावट हुई और यहाँ पर देखिए जो मैं बता रहा हूँ ना, एक बॉक्स के अंदर चीजें चलती हुई नजर आ रही है। बॉक्स तोड़ा तो या तो नीचे की तरफ या फिर बॉक्स तोड़ा तो ऊपर की तरफ। तो ये बॉक्स इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, उसके अकॉर्डिंग ही आपको क्या करना है, बिहेव करते हुए दिखाई देना है। इसके अलावा हम बात करते हैं और दूसरे इंडेक्सेस की, तो यहाँ पर आप एनर्जी इंडेक्स ले लीजिए। एनर्जी इंडेक्स यहाँ पर देख सकते हैं क्या बिहेव करता हुआ नजर आ रहा है, हायर हाइज हायर लोज लगते हुए नजर आ रहे हैं। तो यहाँ पर आप एक स्टॉप लॉस यहाँ का लगाइए, बाकी यहाँ पर कैरी करते हुए नजर आ सकते हैं एनर्जी। बट कुछ ही एनर्जी स्टॉक्स हैं जहाँ पर आप बैट कर सकते हैं, हर एक में बैट करने की जरूरत नहीं है। एफएमसीजी की बात करें, FMCG all time high पे चल रहा है। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं एफएमसीजी को हमने नीचे के लेवल से ही पकड़ा था और उसके बाद लगातार यहाँ पर तेजी थी। इसी तरीके से एक एक करके आप इंडेक्सेस को देख सकते हैं। यहाँ पर ब्रेकआउट ऑलरेडी हो चुका है। अगर चीजें यहाँ पर मिलती है आपको तो यहाँ पर बाई करने के बारे में सोच सकते हैं। और कुछ स्टॉक्स ऐसे हैं जो कि यहाँ पर मुझे अच्छे नजर आते हैं, एफएमसीजी में भी उनसे रिलेटेड मैं यहाँ पर आपको वीडियो बना के यहाँ पर बता दूंगा। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक comment share, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। बाकी एक कोर्स है, ये कोर्स आपके लिए डिजाइन किया गया कि कैसे आप ये सारी चीजें इंटरकनेक्ट कर सकते हैं, कैसे स्टॉक्स को यहाँ पर बाई कर सकते हैं on the basis of what, on the basis of stages. चार स्टेजेस होती है, क्या क्या होता है उन स्टेजेस में, कब बाई करना है कब सेल करना है। ये double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, इन नंबरों पर कॉन्टैक्ट करके कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए। बेहतरीन कोर्स आपके लिए प्रॉपर डिजाइन किया गया है। इससे बेहतरीन कोर्स मुझे नहीं लगता आपको मार्केट में कोई सिखाएगा, जहां पर रिसर्च भी इंक्लूड है एज वेल एज टेक्निकल तो इंक्लूड है ही है, वो भी बेसिक्स टू एडवांस। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक comment share, चैनल को सब्सक्राइब करें और जितना हो सके सपोर्ट करें। Thank you so much, God bless.